पटना के पारस अस्पताल में तीन दिन पहले जो घटना घटी उसको लेकर देश भर में चर्चा है लोग लगातार आक्रोश जता रहे हैं कि आखिर एक अस्पताल में महिला मरीज के साथ इस तरह की घटना कैसे हो सकती है कल उस महिला की मौत हो गई जिनको लेकर कहा जा रहा था कि उनके साथ दुशकर्म की घटना को अंजाम दिया गया है अस्पताल में वह महिला जो करोना से पिरित थी और उनकी बेटी ने इस मामले का उजागर किया था और अब यह मामला पहुँच गया है राजभवन दरसल ज अस्पताल में गैंग रेप की घटना को अंजाम दिया गया है जैसा उस छात्रा ने बताया है हमने मांग की और अगले दिन उस महिला की मौत हो जाती है बिना पोस्माटम किये उसके बड़ी को जला दिया जाता है तो ये पूरी तरह से इस पस्ट है कि उस महिला के साथ योन सोशन हुआ था जो बच्ची ने बताया हमने यहां आकर वक्ष तौर पे महामहीम इसकी जाच कराएं चुकि सप्ता प्रसाशन चुकि वो हस्पिटल ही बिहार का पारास होस्पिटल ही पतना का पारास होस्पिटल ही यहां के स्वास्त मंतरी के परिवार का है तो वहां से न्याय के उम्मिद नहीं की जा सकती है इसलिए हमने बिहार के महा महीम राजपाल जी से गुहार लगाई है तो उस बेटी को 50 लाख रुपए मुआबजे के तौर पे मिलना चाहिए तो आपने सुना मनिश यादब ने जो मामला पारस अस्पताल में देखने को मिला है उस मामले को लेकर राजभवन पहुंचे हैं उन्होंने सीरे तोर पे कहा है कि पीरता को न्याय मिलनी चाहिए 50 लाख जो है कम से कम मुआपजा मिलनी चाहिए और राजपाल से वहां गुहा को अंजाम दिया गया था और इस मामले ने जब तूल पकरा तो कल उस महिला की मौत हो गई जिसके बाद अब कई तरह के सवाल उठने लगे उनकी बेटी बार-बार इस मामले को लेकर अस्पताल प्रशाशन पर आरोप लगा रही है कि उनकी मा को मार दिया गया है ताकि इन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द सब्सक्राइब करें धन्यवाद